Friends, drama serial Aik Sitam Aur का ये सीन मुझे बहुत पसंद आया। मैंने कहा मैं आपसे ज़रूर शेयर करती हूँ। यहाँ पे शहरोज़ अपने घर में पूल के पास बैठा रो रहा है और इसकी आंखों में हम प्यार, मोहब्बत और अकेलापन और एक डर जो उशना को तलाक देने का वो हम ज़रूर देख सकते हैं। शहरोज़ का बाप भी वहाँ पर आ जाता है और बेटे की ये हालत देखकर डर सा जाता है। कहता है क्यों परेशान हो? शहरोज़ कहता कोई बात नहीं। जब वो उनकी तरफ देखता है तो वो बेटे की भीगी हुई आंखें देखकर बहुत परेशान हो जाता है। कहता है मैं नईमा को समझाऊंगा, तुम उशना को तलाक मत दो। शहरोज़ कहता लेकिन अम्मी तो ज़िद पर आ गई हैं, अब मैं क्या करूं? वो कहता कि मैं उसको ज़रूर समझाऊंगा। शहरोज़ कहता नहीं अभी आप उनसे बात ना करें, उनकी तबीयत ठीक नहीं है, हम बाद में बात कर लेंगे। तो वहाब साहब कहते चलो ठीक है बेटा, हम बाद में बात करेंगे और मुझे तुम्हारा ये रवैया बहुत अच्छा लगा, तुम बहुत अच्छे तरीके से मेरे से बात कर रहे हो। उशना की वजह से तुम में इतना चेंज तो आया कि तुम्हें रिश्तों की पहचान होगी, तुम मेरे से भी अब प्यार से बात करते हो जो कि मुझे बहुत अच्छा लगता है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि उशना तुम्हारी ज़िंदगी में ज़रूर आए और मेरे से जो हो सकेगा मैं तुम्हारी ज़रूर मदद करूँगा, क्योंकि मैं भी उशना को बहुत पसंद करता हूँ। अब शहरोज़ मुस्कुराने लगता है। फिर बाप कहता है चलो बेटा उठो, खाना खा लेते हैं, खाना ठंडा हो जाएगा। शहरोज़ बाप के साथ चल देता है और बाप और बाप ये देखकर बहुत खुश हो जाता है। तो वो डाइनिंग टेबल पर आ जाते हैं। नेक्स्ट क्या होगा इस ड्रामे में, प्लीज़ मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं हर आने वाली एपिसोड के बारे में आपको अवेयर कर सकूं। अल्लाह हाफिज़।